नमस्कार दोस्तों, चलिए सिर्फ पाँच मिनट में डिटेल में एनालिसिस करते हैं KK Shah Hospitals Limited के आईपीओ का कि क्या हमें इस आईपीओ को अप्लाई करना चाहिए या तो फिर हमें इसे अवॉइड करना चाहिए। और अगर हम लोग इस आईपीओ को अप्लाई करते हैं तो क्या सिर्फ और सिर्फ लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई करना चाहिए या तो फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए अप्लाई करना चाहिए। अगर हम लोग बात करें कंपनी की तो कंपनी 2022 के अंदर इंकॉर्पोरेट हुई थी, मतलब कि कंपनी सिर्फ दो साल पुरानी है। वहीं अगर हम लोग बात करें इनके बिजनेस की तो ये लोग यहाँ पर हॉस्पिटल के सेक्टर में से आते हैं, जहाँ पर इन लोगों की रतलाम मध्य प्रदेश के अंदर एक हॉस्पिटल है और उसके चलते ये लोग यहाँ पर अपनी सर्विसेज देते हैं। अगर मैं बात करूँ आईपीओ की इंपॉर्टेंट डेट्स और डिटेल की तो आईपीओ जो है सत्ताईस अक्टूबर के दिन आज ओपन हुआ है, वही इकतीस अक्टूबर के दिन ही आईपीओ यहाँ पर क्लोज हो जाएगा। अगर मैं बात करूँ प्राइस बैंड की तो फोर्टी फाइव रुपीज़ पर शेयर का यहाँ पर प्राइस बैंड रहेगा। वहीं अगर मैं बात करूँ लॉट साइज की तो तीन हज़ार शेयर्स का यहाँ पर एक लॉट रहेगा। अगर मैं बात करूँ टोटल इशू की तो आठ करोड़ का यहाँ पर टोटल इशू है और जितना का जितना इशू है वो सारा का सारा यहाँ पर फ्रेश इशू है, तो एक अच्छी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। अगर मैं बात करूँ कैटेगरी वाइज लॉट साइज की और इन्वेस्टमेंट अमाउंट की तो रिटेल कैटेगरी के अंदर आप लोग मिनिमम और मैक्सिमम एक लॉट के लिए ही अप्लाई कर सकते हो, जिसके अंदर आपको तीन हज़ार शेयर्स मिलेंगे और जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पर एक लाख और पैंतीस हज़ार रुपीज़ की हो जाएगी। वही एच एन आई कैटेगरी के अंदर मिनिमम आपको दो लॉट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, जहाँ पर आपको छः हज़ार शेयर्स मिलेंगे और जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पर two lakh and seventy thousand rupees की हो जाएगी। अगर हम लोग बात करें प्रमोटर होल्डिंग के ट्रेंड की तो आईपीओ से पहले कंपनी के प्रमोटर के पास में हंड्रेड परसेंट स्टेक था, जो कि इस आईपीओ के बाद में घटकर यहाँ पर seventy three seventy one point thirty six percent हो जाएगा। लेकिन आईपीओ के बावजूद भी कंपनी के प्रमोटर के पास में अच्छा खासा स्टेक रहेगा, तो एक अच्छी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। अगर हम लोग बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स की तो एज ऑफ now company के जो एसेट्स हैं वो five crore and seventy three lakhs के। वहीं अगर मैं बात करूँ रेवेन्यू की तो one crore and sixty two lakhs की इन लोगों की रेवेन्यू है। वहीं इन लोगों का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो यहाँ पर नौ लाख का है, मतलब कि काफ़ी कम प्रॉफिट है। वहीं अगर मैं बात करूँ रिटर्न ऑन नेटवर्थ की तो five crore and eighteen lakhs की इन लोगों की रिटर्न ऑन नेटवर्थ है। और जो इन लोगों के रिजर्व और सरप्लस है वो थर्टी टू लैक्स के है, मतलब कि रिजर्व और सरप्लस भी काफ़ी ज़्यादा कम है और कंपनी का प्रॉफिट भी काफ़ी ज़्यादा कम है। चलिए की परफॉर्मेंस इंडिकेटर या तो फिर की मैट्रिक्स के जरिए कंपनी की वैल्यूएशन को थोड़ा बहुत और समझने की कोशिश करते हैं। तो इस आईपीओ के अंदर जो कंपनी का पी रेशियो है वो हंड्रेड का है, मतलब कि कंपनी जो हमें काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड देखने को मिल रही है, क्योंकि ये लोग नौ लाख का यहाँ पर प्रॉफिट लेकर आए हैं और जो कंपनी के यहाँ पर जो वैल्यूएशन है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। वहीं अगर मैं बात करूँ उनके मार्केट कैप की तो थर्टी करोड़ के मार्केट कैप के साथ में एक बहुत ही छोटी सी स्मॉल कैप कंपनी है। वहीं लोगों का जो अर्निंग पर शेयर है वो फोर्टी फाइव पैसे का है। वहीं लोगों की जो रिटर्न ऑन नेटवर्थ है वो फोर परसेंट की है। तो सारी चीज़ों को देखने के बाद हमें कंपनी काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड देखने को मिल रही है, क्योंकि एक तो पी रेशियो ज़्यादा है, कंपनी के मार्केट कैप के हिसाब से इनके प्रॉफिट्स काफ़ी ज़्यादा कम है और वहीं लोगों की जो रिटर्न ऑन नेटवर्थ है वो भी कम है और अर्निंग पर शेयर भी कम है। तो हम लोगों ने यहाँ पर डिटेल में एनालिसिस करा KK Shah Hospitals Limited के आईपीओ का। अगर मैं बात करूँ मेरे पर्सनल ओपिनियन की, पर्सनली मुझे कंपनी उतनी ज़्यादा पसंद नहीं आई क्योंकि कंपनी ओवर वैल्यूड है, कंपनी के प्रॉफिट्स भी कम है और जो कंपनी है वो ओवरऑल इतनी ज़्यादा अच्छी देखने को नहीं मिल रही है। तो अगर अब हम, अब हम लोग आ जाते हैं हमारे फाइनल क्वेश्चन की ओर कि भाई क्या हमें इस आईपीओ को अप्लाई करना चाहिए या तो फिर हमें इसे अवॉइड करना चाहिए। तो नो डाउट अगर आपको इस आईपीओ पर आखिरी दिन पर काफ़ी अच्छा खासा gmp और सब्सक्रिप्शन रिटर्न्स देखने को मिलता है तो नो डाउट आप लोग इस आईपीओ को अप्लाई करने के बारे में सोच सकते हो।
लेकिन मैं तो पर्सनली यही बोलूँगा कि अगर अप्लाई करते हो तो सिर्फ और सिर्फ लिस्टिंग गेन के लिए कीजिए, बाकी लॉन्ग टर्म के लिए मुझे ऐसा नहीं लग रहा कि इस कंपनी के अंदर हमें कोई भी अच्छा चांस, चांस देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ दूसरे भी दो तीन आईपीओ चल रहे हैं तो आप लोग थोड़ा उसके ऊपर भी ध्यान दीजिए। तो बस यही कुछ बातें थी जो मुझे इस वीडियो के अंदर रखनी थी। और हाँ प्लीज़ आईपीओ से रिलेटेड इसी तरीके के वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ना भूले। मैं मिलता हूँ आपको ऐसे वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।